नमस्कार प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, Junior accountant वैकेंसी के काफ़ी सारे साथियों के मैसेज कॉल आए थे। उन सभी साथियों को हैं वो हर एक पर्सन का प्रूफ दिया है, जहां तक संभावना हुई है हर प्रकार से सहायता की गई थी उसकी। कई सारे साथी का मैसेज भी आया था कि रिट कैसे लगाएं, रिट के लिए जो है कई सारे क्वेश्चंस हैं, किसी के लिए हज़ार हज़ार पंद्रह सौ पंद्रह सौ रुपये तक का खर्चा है वो आ रहा है। जितने क्वेश्चंस हमें डाउटफुल लगते हैं हमने उस प्रकार से उस साथी की है हेल्प की है। हर वैकेंसी के अंतर्गत करते हैं तो Junior accountant के अंदर भी करेंगे, चाहे किसी भी प्रकार से हो। कोई भी साथी अगर एक दो क्वेश्चन की वजह से रह रहा है, अगर वो क्वेश्चन उसके सही हैं फिर भी रह रहा है, तो वो है किस्मत के भरोसे ना रहे हैं, वो खुद के दम पर ही उसको सीट निकालनी होगी। कई सारे साथियों के मैसेज आए कि इसके अंतर्गत पोस्टें खाली रह सकती है क्या, तो देखिएगा लगभग जो आंसर के आने के बाद में है लगभग सत्तर प्रतिशत से अधिक साथी हैं वो इससे आउट हो चुके हैं आपके। लगभग सत्तर पैंसठ का एवरेज आ रहा है, यहाँ तक कि पैंसठ प्रतिशत और सत्तर प्रतिशत के बीच के विद्यार्थी इसमें बाहर हो चुके हैं वैकेंसी में, जो पासिंग मार्क्स के एरिया में थे वो बाहर हो चुके हैं इसके अंतर्गत। इसकी मेरिट क्या रह सकती है और डिलीट पर्सनों की संख्या क्या हो सकती है, देखिएगा आंसर चेंज है वो आपके दो से तीन क्वेश्चंस लास्ट हैं आंसर चेंज के, और चार से पांच क्वेश्चंस हैं वो डिलीट होंगे और कोई ज़्यादा फेरबदल है वो इसके अंतर्गत नहीं होगा। बोर्ड ने जो माने हैं कई सारे साथी हैं वो हिंदी के क्वेश्चंस भेज रहे हैं, मैथ के क्वेश्चंस भेज रहे हैं, तो उसके अंतर्गत जो क्वेश्चंस आया है, जो आंसर बोर्ड ने दिया है वो आंसर ही उसका राइट होगा, चाहे आप कुछ भी कर लीजिएगा, क्योंकि उन चीज़ों के प्रूफ हैं वो आपके पास नहीं होंगे। जो प्रूफ वाली चीज़ें हैं वो हमने बता दी आपको। लगभग दस से बारह क्वेश्चनों के प्रूफ हैं वो हमने दिए थे व्हाट्सएप ग्रुप के अंतर्गत, और हर एक लगभग ढाई सौ से तीन सौ साथी हैं जिनके मैसेज आए हैं, उन सभी को लगभग दिए हैं। आप में से भी कई सारे साथी होंगे जो इस वीडियो को देख रहे हैं अभी, तो सभी को लगभग दिए थे। तो इसकी कट ऑफ की बात करते हैं, ज़्यादा टेंशन लेने की बात है नहीं। सबसे पहले बात कर लेता हूं एससी और एसटी कैटेगरी की। एससी और एसटी कैटेगरी के जो कैंडिडेट्स हैं वो यदि इसके अंतर्गत पेपर पास हैं, चालीस प्रतिशत स्कोर कर रहे हैं तो इस सेफ जोन के अंतर्गत हैं। फाइनल सिलेक्शन माने चालीस प्रतिशत का यदि आपके स्कोर बन रहा है तो आप सेफ जोन के अंदर हैं।
चालीस प्रतिशत का स्कोर है वो अगर आप कर रहे हैं तो आप सेफ जोन के अंदर हैं। अब आगे बात करता हूं जनरल कैटेगरी की। तो जनरल कैटेगरी के जो कैंडिडेट्स हैं, जनरल कैटेगरी का जो साथी हैं वो आपके सैंतालीस से उनपचास तक का स्कोर कर रहा है तो वो सेफ जोन के अंतर्गत हैं। ओबीसी, ईडब्ल्यूएस और एमबीसी, इन तीनों कैटेगरी की बात करूं तो इन तीनों के अंतर्गत जो आपकी कट ऑफ रहने की संभावना है, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, एमबीसी, इनमें एक या दो नंबर का डिफरेंट है वो देखने को मिलेगा। लगभग आपके देखेगा ओबीसी, ओबीसी की कट ऑफ क्या रह सकती है आपकी, ओबीसी कट ऑफ है वो 44 से 46 तक है वो जाएगी, ज़्यादा है वो इसकी भी कट ऑफ नहीं जाएगी। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की बात करें तो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी है वो 42 से 43 तक स्कोर करेगी और एमबीसी कैटेगरी है वो भी इतना ही करेगी आपके 42 से 44 तक के संभव समथिंग है वो आपके करेगी। और जिस भी साथी को अभी तक यदि कोई किसी क्वेश्चंस का प्रूफ नहीं मिला है तो वो अभी भी व्हाट्सअप मैसेज कर सकता है, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दें, व्हाट्सअप का लिंक है वो प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। ग्रुप में नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहां से आप डाउन सीधे व्हाट्सअप ग्रुप में आके मैसेज कर सकते हैं, आपको सीधा आंसर मिलेगा सभी प्रश्नों के। कई सारे साथियों ने जो हमें नहीं मिले थे वो कई दूसरे साथी ने भेजे थे, वैसे भी करके किसी भी प्रकार से करके आपके 10 से 12 क्वेश्चनों के प्रूफ हैं वो ग्रुप के अंतर्गत डाले हैं। तो अभी भी कोई साथी यदि बचा हुआ है तो वो इसके अंतर्गत मैसेज जरूर कर दें ताकि उसको हर अपडेट है वो मिल सके। आगे बात करते हैं एस सी एस टी के अंतर्गत जो पास है वो इसका सिलेक्शन है और 40% यदि बन रहे हैं तो वो फाइनल सिलेक्शन की दौड़ में है। तो दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो अच्छा लगा, अपने साथियों के साथ शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंतर्गत। जय हिंद, जय भारत।